मेके बहुत सारे मिनिंग नहीं तो it produces different meaning और आज हम वही देखेंगे अब जरह ये example देखिए Children make a lot of noise जिसका मतलब है कि बच्चे बहुत शोर मचाते हैं अब यहाँ पर make a meaning देखिए आप मचाना, ये बनाना नहीं है इसी तरीके से अब हम एक और example देखते हैं She made a big mistake यानि कि उसने एक बहुत बड़ी गलती कर दी यहाँ पर make a क्या मतलब बनता है यहाँ पर make a मतलब है करना ना की बनाना आप देख सकते हैं जैसे ही make किसी noun के साथ attach होता है यानि की collocate होता है तो एक ये अलग ही meaning देता है अब जरह यहाँ इस example को देखिए Mr. Senni makes a lot of money in his business यहाँ पर make का क्या मतलब बनता है कमाना Mr. Senni अपने business में काफी पैसा कमाते है Let's see one more example He makes his own bet यानि की वो अपना बिस्तर खुद बिचाता है यहाँ पर make का मतलब आप देख सकते हैं बिचाना त्यार करना तो अगर आपको इस तरीके से make और बाकी दूसरे words के meaning use करने आ जाएं अलग अलग words के साथ को locate करके तो आप की जो range है English में वो काफी wide हो जाती है So, use make with different expressions